हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गुणनखंड करना सीखेंगे। गुणनखंड आपको यहाँ पे बेसिक तरीका से सिखाएंगे। यदि आप इन चारों क्वेश्चन को एक बार देख लेते हैं तो आपको गुणनखंड करने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका जितना भी डाउट गुणनखंड करने में होता है सभी डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने पहला प्रश्न है कि x square minus x minus six, आपको इसका गुणनखंड करना है। देखिए फ्रेंड्स किस प्रकार से करेंगे और कैसे किया जाता है, इसमें आपको एकदम बेसिक लेवल से सिखाएंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले सवाल को लेते हैं। कितना सवाल आपका है, x square minus x minus six. देखिए फ्रेंड्स बेसिक तरीका यही है कि जब भी आपको द्विघात समीकरण दिया हो उसको हल करना हो और उसका गुणनखंड करना हो तो कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे, जो यहाँ पे एक अचर पद दिया होगा, अचर पद का मतलब होता है कि जिसके साथ x ना लगा हो अर्थात सिर्फ अंक हो, यहाँ पे इसका उठा के यहाँ पे गुणा करेंगे। देखिए फ्रेंड्स इसके बगल में क्या है, एक है। अब यहाँ पे गुणा करेंगे छः का एक में तो कितना होगा फ्रेंड्स, छः होगा। और फ्रेंड्स देखिए बीच में जो पद है यहाँ पे इसके बगल में एक छिपा है, तो आप इस छः को इस प्रकार से तोड़िए कि इसका गुणनखंड करने पे छः आए और जोड़ने और घटाने पे कितना आए फ्रेंड्स, एक आए। तो फ्रेंड्स देखिए जब इसका आप गुणनखंड करेंगे, इसको दो बराबर भाग में तोड़ेंगे तो आप बोलेंगे एक दो ले सकते हैं, एक तीन ले सकते हैं, यानी कि तीन का दो में गुणा करेंगे तो आपका छः आएगा और तीन में से दो घटाएंगे तो आपका एक आ जाएगा। तो देखिए नियम का फॉलो यही होना चाहिए कि गुणा करने पे आपका यहाँ पे जो अंक आए उस छः आना चाहिए और घटाने या जोड़ने पे जो बीच वाला पद है उतना आना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स इसको यहाँ पे लेते हैं। देखिए यक्स स्क्वायर माइनस, देखिए तीन में से दो घटाइए तो आपका तीन में से दो घटाएंगे तो एक आ जाएगा और तीन में दो के गुणा करेंगे तो आपका छः आ जाएगा। यहाँ पे यक्स है तो यक्स रख लीजिए, माइनस छः है तो माइनस छः रखिए। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे कि यक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे यक्स का गुणा कीजिए। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि जब कोष्टक के बाहर का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह बदल देते हैं। देखिए माइनस है तो यहाँ प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यह माइनस कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा, यक्स का गुणा कर लीजिए, माइनस है और ये माइनस है तो ये आपका प्लस हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स आपका चार पद हो गया। अब इसमें देखिए आपका कितना कॉमन है, तो कॉमन देखेंगे तो यक्स कॉमन है तो बचेगा कितना, यक्स माइनस तीन बचेगा। यहाँ पे फ्रेंड्स दो कॉमन है तो यहाँ पे बचेगा कितना, यक्स माइनस तीन। अब इन दोनों पदों में देखिए फ्रेंड्स क्या कॉमन है, तो इन दोनों पदों में जब आप देखेंगे फ्रेंड्स तो यक्स माइनस तीन, यक्स माइनस तीन, तो यक्स माइनस तीन कॉमन है तो यक्स माइनस तीन ले, लेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से कितना बच रहा है आपका यक्स बच रहा है, यहाँ से बच रहा है दो। यही फ्रेंड्स आपके क्या हो जाएगा, गुणनखंड होगा। तो फ्रेंड्स ये आपका एकदम बेसिक लेवल था। यदि आप इस जो बात बताए हैं आपको समझ में आ गया होगा तो आप आसानी पूर्वक से गुणनखंड कर सकते हैं। चलिए दूसरे गुणनखंड को करते हैं। आपका प्रश्न नंबर दो है, यहाँ दूसरा हल करते हैं फ्रेंड्स। देखिए क्या दिया है, सात एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स माइनस तीन। देखिए फ्रेंड्स पहले जब गुणनखंड करना है तो क्या करेंगे, इसका यहाँ पे गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात त्रिके इक्कीस होगा, इक्कीस हो गया। अब इक्कीस को दो बराबर भाग में तोड़िए कि जिसका गुणा करने पे कितना आए, इक्कीस आए, और जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए। तो चलिए देखिए फ्रेंड्स जब यहाँ पे लेंगे तो ये सात ले सकते हैं और तीन ले सकते हैं। देखिए सात के गुणा तीन में करेंगे, सात त्रिके इक्कीस होगा, सात में से तीन घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, चार होगा। तो फ्रेंड्स यहीं पे आपको सिर्फ सोचना है कि ये कैसे बनाया जा सकता है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स अब यहाँ पे लिखिए, देखिए यहाँ पे लिख सकते हैं सात एक्स स्क्वायर प्लस कोष्ठ बनाइए ना। देखिए सात में से तीन घटाएंगे तो कितना होगा, सात में से तीन घटाएंगे चार हो जाएगा, और यहाँ पे यक्स है तो यक्स ले लीजिए माइनस तीन। देखिए यहाँ पे सात एक्स स्क्वायर, जब कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह नहीं बदलते, यानी जो चिन्ह होता है उसी के साथ रखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे धन का चिन्ह है तो धन लेंगे, सात एक्स हो जाएगा, और यहाँ माइनस तीन है तो माइनस तीन का एक्स में गुणा करेंगे तो तीन एक्स हो जाएगा, माइनस तीन है। देखिए अब चार पद हो गया, कॉमन लीजिए। देखिए सात एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स में से क्या कॉमन है, तो आप बोलेंगे सात एक्स कॉमन है, तो सात एक्स कॉमन ले लीजिए, तो आपका बचेगा कितना, यहाँ पे एक्स बचेगा, यहाँ धन का चिन्ह है तो धन लीजिए, यहाँ सात एक्स कॉमन ले लीजिए तो बचेगा एक, कोष्ठ बंद कर दीजिए, माइनस तीन कॉमन है। देखिए इन दोनों में माइनस तीन कॉमन है तो आपका होगा कितना, यहाँ पे यक्स हो जाएगा। देखिए फ्रेंड जब कोष्टक के बाहर ऋण कॉमन लेते हैं तो अंदर का चिन्ह बदल के रखते हैं, यानी कि यहाँ पे धन है तो यहाँ पे क्या, यहाँ पे ऋण है तो यहाँ पे धन रखेंगे, तो आपका ये जो हो जाएगा यक्स प्लस वन। अब इन दोनों पदों में देखिए यक्स प्लस वन यहाँ पे भी, यक्स प्लस एन वन यहाँ पे है, तो लिखेंगे कितना, यक्स प्लस वन रखेंगे, और यहाँ पे बच कितना रहा है, यहाँ पे बचेगा सात यक्स और यहाँ पे बचेगा माइनस तीन। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका क्या हो जाएगा, गुणनखंड होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए दो प्रश्न को आगे आपका अगला प्रश्न है। देखिए फ्रेंड्स इसको भी आप आसानी पूर्वक से हल कर सकते हैं। देखिए दो एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स प्लस चौदह, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए नियम आपको क्या बताएं कि इसका गुणा यहाँ पे करेंगे, जो एक्स स्क्वायर वाला पद रहेगा वहाँ पे करेंगे। देखिए चौदह का दो में करेंगे तो चौदह दूना के आपका अट्ठाईस होगा। अब इसको इस प्रकार से दो बराबर भाग में तोड़िए अट्ठाईस को कि आपका गुणा करने पे आपका अट्ठाईस है, जोड़ने घटाने पे कितना है, ग्यारह है। तो देखिए फ्रेंड्स अब इसको सोचिए कैसे तोड़ सकते हैं, ठीक है, ग्यारह लाने के लिए, ठीक है। तो देखिए अब चार और सात यानी कि सात चौको अट्ठाईस होगा और सात में चार जोड़ेंगे तो आपका ग्यारह होगा। तो यहाँ पे सात ले लीजिए और यहाँ पे चार लीजिए। देखिए सात चौको अट्ठाईस होगा, गुणा करने पे आपका अट्ठाईस हो रहा है। जब इसको आप जोड़ेंगे तो ये बीच वाला पद आ रहा है, सात चार ग्यारह हो जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे रखिए, बस यहीं पे आपको सोचना है और इसको बनाने का तरीका आपको सिर्फ सीखना है। यदि आप ये सीख गए तो आप आसानी पूर्वक से गुणनखंड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कितना लिखा है, यहाँ पे लिखा है दो एक्स स्क्वायर प्लस, अब ग्यारह की जगह क्या लिख सकते हैं, कोष्टक बनाएंगे सात धन चार लिख सकते हैं, यहाँ पे यक्स है तो यक्स रखिए, धन यहाँ पे चौदह है तो चौदह रख लीजिए, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि देखिए दो एक्स स्क्वायर, अब यक्स का यानी कि जब कोष्टक के बाहर धन का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह नहीं बदलेंगे, यानी कि जो चिन्ह है उसी के साथ रखेंगे। तो प्लस देखिए यहाँ पे सात का यक्स में गुणा करेंगे तो कितना होगा, सात एक्स होगा, यहाँ धन का चिन्ह है धन का, चार का यक्स में करेंगे तो चार यक्स होगा, प्लस चौदह हो जाएगा। अब दोनों में देखिए फ्रेंड्स कितना कॉमन है, देखिए ये और ये दो बराबर भाग में बांट लीजिए, यानी चार पद है, दो पद ये ले लीजिए और दो पद ये। इसमें देखिए कितना कॉमन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जब देखेंगे तो सिर्फ यहाँ से यक्स कॉमन है, तो यहाँ से यक्स कॉमन ले लीजिए। देखिए यहाँ पे बचेगा कितना आपका, यहाँ पे बचेगा दो यक्स, धन का चिन्ह है तो धन, यहाँ पे बचेगा आपका सात, धन का चिन्ह है धन दीजिए। अब फ्रेंड्स चार यक्स प्लस चौदह में से देखिए कितना कॉमन है, तो देखेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ से दो कॉमन है, यहाँ पे बचेगा कितना, दो एक्स बचेगा प्लस दो सात चौदह हो जाएगा, यानी कि दो एक्स प्लस सात। अब इन दोनों पदों में देखिए फ्रेंड्स कितना कॉमन है, सॉरी दो एक्स प्लस सात है, दो एक्स प्लस सात है, तो यहाँ पे कितना कॉमन है, दो एक्स प्लस सात कॉमन है। तो आपका बच कितना रहेगा अगला क्वेश्चन में, देखिए यहाँ से एक्स बचेगा और यहाँ से दो बचेगा, धन दो। देखिए फ्रेंड्स यही आपका क्या हो जाएगा, गुणनखंड होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल को समझते हैं जिससे आपको टोटल डाउट प्लस माइनस कहाँ चेंज होता है, क्या होता है, सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे फ्रेंड्स। बस इसको आप जब बताएं हैं एक से दो बार देखिए और इस पर आप प्रैक्टिस कीजिए, आप आसानी पूर्वक से सभी गुणनखंड आसानी से कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को करते हैं। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि इसका पद कहाँ पे गुणा करेंगे, बारह में करेंगे, यानी कि एक का गुणा बारह में करेंगे तो कितना होगा, बारह होगा। इसको दो बराबर भाग में इस प्रकार से तोड़िए कि गुणा करने पे कितना है, बारह है, जोड़ने घटाने पे कितना है फ्रेंड्स, तो आप आपका आना चाहिए एक। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो पद लीजिए, कौन सा ले सकते हैं? देखिए एक चार ले सकते हैं, एक तीन ले सकते हैं। देखिए चार का गुणा तीन में करेंगे चार तो बारह होगा, चार में से तीन घटाएंगे तो एक होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये हम बना लिए हैं, चार और तीन ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं, देखिए यहाँ पे बारह एक्स स्क्वायर है, माइनस है। अब देखिए कोष्टक में रखें चार, यहाँ पे कितना रखेंगे माइनस तीन। देखिए चार में से तीन घटाएंगे तो एक हो जाएगा और चार का तीन में गुणा करेंगे तो आपका बारह आ जाएगा। यहाँ पे यक्स है, यहाँ पे माइनस वन है, रख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स बारह एक्स स्क्वायर, जब कोष्टक के बाहर ऋण का चिन्ह होगा तो अंदर का चिन्ह क्या करेंगे फ्रेंड्स, बदल देंगे। अभी आपको ऊपर वाले प्रश्न में समझाए हैं कि जब कोष्टक के बाहर ऋण का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह बदल देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे धन है आपका, तो ये क्या हो जाएगा माइनस, और चार का यक्स में करेंगे तो चार एक्स हो जाएगा। जब यहाँ पे माइनस है तो ये क्या हो जाएगा, अब प्लस हो जाएगा, इसलिए कि चिन्ह बदल जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, तीन का यक्स में करेंगे तीन एक्स हो जाएगा, या माइनस वन है तो माइनस वन। देखिए एक दो तीन चार पद है, इसमें दो बराबर भाग में तोड़ लीजिए। अब क्या करेंगे, इसमें देखेंगे कॉमन कितना है। तो फ्रेंड्स जब इसमें आप देख रहे हैं तो इसमें से चार कॉमन यानी चार एक्स कॉमन है, तो चार एक्स कॉमन लीजिए। देखिए यहाँ पे बचेगा कितना, तीन बचेगा, एक एक्स निकाल दिया तो एक एक्स बच जाएगा। यहाँ पे देखिए ऋण का चिन्ह है तो यहाँ पे ऋण का रहेगा। यहाँ से चार एक्स कॉमन ले लिए तो कितना बचेगा, एक बचेगा। यहाँ देखिए फ्रेंड्स कितना कॉमन, यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखिएगा, तीन एक्स माइनस वन, तो यहाँ से देख रहे हैं दोनों में कुछ कॉमन नहीं है, तो यहाँ से सिर्फ एक कॉमन है, तो लिखेंगे कितना, तीन एक्स माइनस वन लिखेंगे। अब इन दोनों पदों में देखिए कितना कॉमन, तीन एक्स माइनस वन, तीन एक्स माइनस वन, तो दोनों में कॉमन कितना है, तीन एक्स माइनस वन कॉमन है, तो कितना कॉमन लेंगे, तीन एक्स माइनस वन ले लेंगे कॉमन। आपका बचेगा कितना, चार एक्स बचेगा यहाँ से, और धन एक बचेगा यहाँ से, देख लीजिए, ठीक। तो यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, गुणनखंड होगा। तो फ्रेंड्स जितने सवाल आपको चार बताए हैं आप ध्यानपूर्वक देखे होंगे तो क्या इसमें देखे होंगे, बस यही देखे होंगे कि इस वाले पद को यहाँ गुणा किया जा रहा है, जो गुणनखंड गुणा करने पे जो आ रहा है उसको दो बराबर में इस प्रकार से तोड़ना है। ये गुणा करने पे आपका मतलब जो संख्या वो आए और जोड़ने और घटाने पे जो बीच का पद है उतना आना चाहिए। बस यही दो चीज़ इस गुणनखंड में आपको ध्यान देना है। तो फ्रेंड्स इन चारों प्रश्नों को आप एक दो बार देखिए, इस पर प्रैक्टिस कीजिए। यदि अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप गुणनखंड आसानी पूर्वक से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।